हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल स्टफ। तो आज हम डिस्कस करेंगे the Rattrap chapter जो कि सेल्मा लेगरॉफ द्वारा लिखा गया है। ये ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में पढ़ता है और हम इसके MCQs के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन ऑन करें, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर की स्टडी। चैप्टर का नाम है the Rattrap, इसका मीनिंग होता है चूहेदानी और राइटर है सेल्मा लेगरॉफ। इस चैप्टर में जो करेक्टर्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं एक बार। द पेडलर और द स्ट्रेंजर, ये इस कहानी का प्रोटैगनिस्ट और सेंट्रल करेक्टर है, मतलब मुख्य नायक यही है। इसके बाद में अपने आते हैं एडला विलमनसुन, जो कि द आयरन मास्टर की बेटी है, वो इसकी सेकंड करेक्टर है। इस चैप्टर का लास्ट करेक्टर है द ओल्ड मैन, जिसको द क्राफ्टर कहा गया है। इसके यहाँ से पेडलर ने थर्टी क्रोनोर की चोरी की थी। तो कुल मिला के हमने सभी करेक्टर्स को डिस्कस कर लिया है। आगे क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं। The rattrap peddler spent most of his Christmas Eve. Christmas की जो इवनिंग है वो कैसे बिताता है the Rattrap पेडलर? ये एडला विलियमसन के घर पे था तो वो सोकर बिताता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा आंसर होगा D, sleeping. Next, the purpose of his visit to the iron mill was to. उसकी बेटी का मतलब इडला का जो पर्पस था उस मिल में जाने का वो क्या था? इसका आंसर है A, to persuade the rattrap seller to spend Christmas Eve at their house. उसको मनाकर अपने घर पे ले आना। नेक्स्ट था the rattrap peddler gave the iron master a lecture on. जो पेडलर था, जो रेट्रैप सेलर था, वो आयरन मास्टर को एक लेक्चर देता है। किस पे देता है? वो था how the world is a rattrap, मतलब कि हमारा आंसर ए होगा। वो रेट्रैप वर्ल्ड के ऊपर एक लेक्चर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the name of the iron master's daughter was. Iron master जो पेडलर को अपने घर लेकर आई थी क्रिसमस के लिए, उसका नाम क्या था? तो इसका आंसर है बी, एडला विलमनसन। वो उसको इवनिंग के लिए सेलिब्रेट करने के लिए घर पर लेकर आई थी। अगला क्वेश्चन है what did the iron master's daughter say when the peddler was about to leave. जब पेडलर घर छोड़ने वाला था तो आयरन मास्टर की बेटी ने उसको क्या कहा था?
तो उसने उससे रिक्वेस्ट की थी। इसका आंसर है A, she asked him to stay for that day only, केवल एक दिन के लिए रुकने को कहा था उसने। Next question, the iron master mistook the rattrap peddler for, iron master ने उसको अनजाने में क्या समझ लिया था उस पेडलर को? इसका आंसर है A, an old regimental comrade, उसको एक सैनिक समझ लिया था, अपना पुराना दोस्त समझ लिया था और इसलिए उसको घर पे ले आया था। Next question, what did the iron master feel when he saw the rattrap seller after he was well groomed by his well? जब आयरन मास्टर के यहाँ पर रेट्रेप सेलर की अच्छी सी आवभगत हो गई तो आयरन मास्टर को कैसा फील हुआ? इसका आंसर है A, not pleased. Iron master को खुशी नहीं हुई जब उसका स्वागत किया गया। Next question, the peddler entered the gate of the iron mill with the intention of, peddler iron mill के यहाँ किस उद्देश्य से गया था? तो इसका आंसर है C, shelter from rain and cold, ठंड और बरसात से बचने के लिए वो उसमें छुपने के लिए जगह देख रहा था। Next question, the stranger's reaction to the iron master was, एक अजनबी के प्रति आयरन मास्टर का रवैया, उसका व्यवहार कैसा था? तो आयरन मास्टर का व्यवहार उसमें कैसा था ये पूछा गया है। तो इसका आंसर है he made no attempt to hide his feelings, iron master ने अपनी भावनाओं को छुपाने की कोई कोशिश नहीं की थी। Next question, the crofter had received a payment of, crofter को कितने रुपए मिले थे? तो इसका आंसर है बी, थर्टी क्रोनर। और ये इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में बार बार पूछा गया है कि उसको कितने क्रोनर्स मिले थे और इसी पे ये स्टोरी टिकी हुई है। Next question, the first move of the iron master was to make sure that the guest could, iron master का पहला प्रयास किस बात को था, किस बात को लेकर था? इसका आंसर है A, gain some flesh on his bones. Iron master उसके प्लान में कुछ प्लान डालना चाहता था। Next, the old man was very generous with his confidence, वो बूढ़ा आदमी क्रॉफ्टर बहुत ही दयालु था अपने आत्मविश्वास के साथ। तो इसका आंसर हो गया ए, कॉन्फिडेंस। ध्यान रखना ओल्ड मैन और क्राफ्टर एक ही व्यक्ति थे। Next question, According to the sailor what leads us to various miseries. उस पेडलर के अनुसार हमारे सारे दुखों का क्या कारण हो सकता है? तो इसका आंसर है D, wishes and greed of comfort. सुख सुविधाओं के लिए लालच और हमारी जो अंतहीन इच्छाएं हैं वो हमारे दुखों का कारण है। Next, why did the peddler decline the invitation? Peddler ने वो निमंत्रण अस्वीकार क्यों कर दिया था? तो इसका आंसर है A, because he had stolen money, क्योंकि उसने थर्टी क्रोनर्स पहले ही चुरा लिए थे, इसलिए उसने ये मना कर दिया था। Next question, why did the peddler not reveal his true identity? उसने अपनी सही पहचान क्यों नहीं बताई? एक तो वो चोर था और दूसरा वो पेडलिंग करता था, तो उसने अपनी पहचान क्यों नहीं बताई थी? तो इसका आंसर है C, in the greed of getting money. वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बटोर सके, इसलिए उसने अपनी सही पहचान नहीं बताई। Next question, where has the story been set up? Peddler की जो स्टोरी है the Rattrap, वो कहाँ पे कास्ट की हुई है, किस शहर में बनी हुई है? तो इसका आंसर है डी, माइंस ऑफ स्वीडन। क्योंकि हमने आयरन मास्टर और पेडलर और इनकी स्टोरी सुनी है, तो ये सारे राउंड उसी माइंस के आसपास की है। Next question, who use to make rat traps? Rat traps कौन बनाया करता था? तो हमने इस चैप्टर में पहले ही पढ़ लिया था कि रेट ट्रैप पैडलर बनाया करता था। तो इसका आंसर होगा सी, पैडलर। ध्यान देने वाली बात है, क्राफ्टर, एडला और आयरन मास्टर रेट ट्रैप्स नहीं बनाते थे। Next question, why did peddler sign himself as Captain von Stehli? Peddler अपने आप को कैप्टन वॉन स्टेली क्यों बोलता था? इसका आंसर है C, because he wants to meet Adela's expectations of his being an army man. Adela उसको अपने पिता के पुराने दोस्त समझकर घर पे ले आई थी, इसलिए वो उसकी उम्मीदों पर खरा उतरना चाहता था, इसलिए उसने अपने आप को आर्मी मैन बताया। Next, when does the iron master realise his mistake? Iron master को अपनी गलती का एहसास कैसे हुआ? आयरन मास्टर उसको रात के अंधेरे में घर ले आया था अपना पुराना रेजिमेंटल फ्रेंड समझ के। तो सुबह जब पेडलर ने क्लोथ्स चेंज की और अपना मुंह धोया, मतलब सी आंसर इसका होगा, when the peddler changes clothes and cleans his face, तब उसको अपनी गलती का एहसास हुआ। Next, what made the peddler finally change his heart? Peddler का अंत में हृदय परिवर्तन हो गया था, वो किस कारण हुआ था? तो इसका आंसर है D, Adela's goodness and care. Adela की देखभाल और उसकी भलाई की वजह से पेडलर का हृदय परिवर्तन हो गया था। Next question, Who is the author of the Rattrap? Rattrap chapter का राइटर कौन है? तो Thomas B Allen, Howard Phillips और सुधा मूर्ति हमारे syllabus में नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन ए सही बैठेगा। तो सेल्मा लेगरोफ इस चैप्टर की राइटर है। Next question, how much money had the pedlar stolen from crofter? Crofter के यहाँ से उसने कितने पैसे चुराए थे? तो ये चैप्टर थर्टी क्रोनोर्स के इर्द गिर्द ही घूम रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा आंसर डी होगा, थर्टी क्रोनोर्स। याद रखना उसने तीस क्रोनर्स चुराए थे। Next question, the peddler's rattraps were made of. Peddlers या जो रेटरैप सेलर था वो जो रेटरैप बेचा करता था वो किस के बने होते थे? तो वो होते थे वायर के बने। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ऑप्शन सी सही होगा। Next, why did Edla bring the peddler to her house for Christmas cheers? Christmas की खुशी मनाने के लिए वो उस पेडलर को अपने घर पे क्यों ले आई थी? क्यों ले आई थी? इसका आंसर है D, because of his resemblance to her father's old friend. क्योंकि उसकी शक्ल उसके पिता के ओल्ड फ्रेंड से मिलती थी। रिजेम्बलेंस का होता है शक्ल का मिलना, इसलिए वो घर ले आई थी। Next, why does the peddler knit up various kinds of thoughts? Peddler विभिन्न प्रकार के विचारों को क्यों बुनता था, कहानियाँ बुनता था वो इसलिए क्यों बुनता था? इसका आंसर है C, because of loneliness and poverty, गरीबी और अकेलेपन को दूर करने के लिए। Next, what was the peddler's profession and who he was? Peddler का व्यवसाय क्या था और वो कौन था? तो इसका आंसर है सी, स्टीलिंग। उसका प्रोफेशन था स्टीलिंग और वो एक थीफ था, मतलब वो एक चोर था और चोरियां ही करता था। Next, who offered shelter to the peddler? Peddler को शेल्टर मतलब रुकने के लिए छत किसने ऑफर की थी जब बरसात हो रही थी या कुछ ठंड पड़ रही थी उसकी वजह से? तो इसका आंसर है डी, एन ओल्ड क्राफ्टर। उस ओल्ड क्राफ्टर ने उसको छत दी थी रुकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the vagabond compare the whole world to a. Vagabond होता है आवारा किस्म का, और यहाँ पे आवारा था पेडलर, हमने पेडलर को आवारा समझा है। तो इसका आंसर होगा D, vagabond compare to compare the whole world to a rat trap. Next, how is the peddler influenced by meeting the crofter and Edla? Edla और क्रॉफ्टर से मिलने के बाद में पेडलर के जीवन में क्या बदलाव आया?
हम महसूस करते हैं कि उसके जीवन में बदलाव आ गया तो क्या आया था? आंसर है C, his heart was changed, उसका हृदय परिवर्तन हो गया था उनकी अच्छाइयों से। Next, the old man in the grey cottage, उस ग्रे कॉटेज में ओल्ड मैन ने पेडलर के साथ क्या किया? तो इसका आंसर है A, the old man in the grey cottage welcomed the pedlar, उसने पेडलर का स्वागत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the metaphor rattrap in the lesson signify? Rattrap शब्द का क्या महत्व है इस चैप्टर में? मतलब रेटरैप का मतलब होता है चूहेदानी, तो इसका क्या मीनिंग है इस चैप्टर में, क्या इसका सिग्निफिकेंस है? तो इसका आंसर है D, human greed and destruction है, मानवीय लालच और उसके, उसको लुभाने वाले प्रलोभन। Next, the rattrap peddler return to the man's house in order to, उस व्यक्ति के घर में रेटरैप पेडलर क्यों लौटा था? तो उसका एक ही मकसद था, to steal the thirty kroner. इसका आंसर होगा ए, वो उसके यहाँ से तीस क्रोनर की चोरी करने के लिए वापस आया था। Next question, why did crofter show thirty kroner to the pedlar? उस क्रॉफ्टर ने पेडलर को वो तीस क्रोनर क्यों शो किए थे, क्यों दिखाए थे? तो इसका आंसर है D, to share his feelings of pride, अपनी फीलिंग्स ऑफ प्राइड को शेयर करने के लिए। Next question, he felt he had been fooled by, जब पेडलर को इडला और उस क्राफ्टर की अच्छाइयों के बारे में ज्ञान हुआ तो उसको पता चला कि मुझे भी प्रलोभन में, प्रलोभन में जकड़ लिया गया है। इसका मतलब गया बैट, हमारा आंसर होगा। Next, how did crofter treat the pedlar? Crofter ने पेडलर के साथ कैसा व्यवहार किया? क्योंकि वो अजनबी था फिर भी उसके साथ अच्छा व्यवहार किया था। तो इसका आंसर होगा सी, फ्रेंडली मैनर, उसके साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, the iron master lived in the manor with his, iron master उस मैनोर में, उस एकांत एरिया में किसके साथ रहता था? तो इसका आंसर होगा सी, ओल्डेस्ट डॉटर, अपने सबसे बड़ी बेटी के साथ वो उस मैनोर में रहता था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the girl had brought with her the following article to make him feel warm. वो लड़की पेडलर को गर्म रखने के लिए अपने साथ क्या लेकर आई थी? तो इसका आंसर है ए फर कोट। तो हमारा आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the package left for Edla contain? Peddler अपने हृदय परिवर्तन के कारण उस घर को छोड़ के चला जाता है, तो वो एक पैकेट छोड़ के जाता है, तो उस पैकेट में क्या रखा हुआ था एडला के लिए? तो इसका आंसर होगा A, a small rattrap with thirty kronor on it. इस प्रकार ये चैप्टर कंप्लीट होता है। Thank you for watching. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और कुछ सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।